हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? फिर आइए हम आपको MUSSOORIE में LAL TIBBA घुमाते हैं। अगर आप LAL TIBBA घूमने जाने का मन बना रहे हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। तो चलिए हम LAL TIBBA के बारे में बताते हैं। MUSSOORIE में ऊंचे पहाड़ियों पर स्थित अक्सर लोग सनसेट देखने के लिए LAL TIBBA जाया करते हैं, लेकिन LAL TIBBA जाने से पहले आपको कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। देखिए, ये LAL TIBBA के छत पर से व्यू है। ये LAL TIBBA के छत पर मैं इस समय हूँ और वहाँ से मैं आपको व्यू दिखा रहा हूँ। ये LAL TIBBA कैफ़े है जो कि जनरली अपने आप को ही LAL TIBBA मानता है। वैसे यहाँ पे कुछ है नहीं, लेकिन आ, मैंने यहाँ पे छत पे घूमा, काफ़ी टाइम बिताया। उसके बाद मैं सोचा कि अब चलते हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ खास है नहीं। ये कैफ़े के नाम पे LAL TIBBA घुमाता है। यहाँ पे एंट्री करने का आपको पचास रुपया देना होगा, जो केवल आप छत पे जाएंगे और छत पर से आप केवल व्यू देखेंगे। और यहाँ से कुछ ऑर्डर भी कर सकते हैं। काफ़ी महंगे ये लोग सामान को देते हैं, लेकिन अब मैं रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप इनको पचास रुपया दे करके इनके छत पर जाइए, व्यू देखिए। अगर आपको सनसेट देखना है तो आप दलाई हिल जाइए। दलाई हिल आपको बहुत ही अच्छा सनसेट का व्यू दिखाता है और काफ़ी अच्छे जगह और लोकेशन पर स्थित है। मैं यहाँ पे LAL TIBBA LAL TIBBA कैफ़े में घूमा, लेकिन मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, तो मैं कभी रिकमेंड नहीं करूँगा कि यहाँ पे कोई LAL TIBBA आए। LAL TIBBA कैफ़े में एंट्री करने का ये लोग पचास रुपया लेते हैं। अगर आप बाइक से, स्कूटी से आए हैं तो आपको बाहर पार्किंग का पचास रुपया देना होगा। वो हमें नहीं लगता कि ज़्यादा अच्छा है। आप अगर आते हैं स्कूटी से या बाइक से घूमने के लिए तो आप यहाँ कॉर्नर पे बाइक से ही रुकिए, आसपास के व्यू को देखिए और फिर आगे के रास्ते पे जाइए, क्योंकि LAL TIBBA अपने रास्तों के लिए ही जाना जाता है। अगर आपका कोई फ्रेंड LAL TIBBA घूमने का मन बना रहा है तो इस वीडियो को आप ज़रूर शेयर कर दें। तो चलिए देखते हैं और LAL TIBBA में आपको क्या देखने के लिए मिल जाएगा। देखिए, ये है शूटिंग, यहाँ पे ये शूटिंग कर रहे हैं। तो चलिए थोड़ा सा हम भी शूटिंग को देखते हैं। देखते हैं, अच्छा पहले कार जाए फिर आगे चलें। ठीक है, आइए हम आपको शूटिंग दिखाते हैं। मैडम जी देखिए शूटिंग कर रही हैं। हमें लग रहा है ओलंपिक्स आई हैं क्या? नहीं नहीं, हमें नहीं लग रहा है ओलंपिक्स आई हैं, क्योंकि इनका निशाना उतना खास नहीं होने वाला। अच्छा देखते हैं इनका निशाना अच्छा होता है कि नहीं। अभी तक मैडम जी निशाना बना रही हैं। अच्छा एक बार फिर से पोजीशन लेते हुए, निशाने को साधते हुए देखते निशाना लग पाता है कि नहीं। लेकिन ओ माय गॉड, क्या हुआ? ओ निशाना नहीं लग पाया, चूक गई। चलिए अच्छा, तो कोई बात नहीं है, निशाना ये चूक गई, लेकिन हम लोग अपना घूमना थोड़े ही चूकेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे पार्किंग का आपको पचास रुपया देना होगा। पचास रुपया पार्किंग देने के बाद आप LAL TIBBA कैफ़े में पचास रुपया एंट्री फ़ीस देने के बाद अगर अंदर जाते हैं और कुछ घूमने और देखने के लिए आपको नहीं मिलता है तो वाकई बड़ा बुरा लगता है कि हमने क्यों यहाँ पे आगे भाई। आ, हम पता लगाए थे LAL TIBBA घूमने के लिए तो मुझे पता चला था कि LAL TIBBA में रोड काफ़ी अच्छे हैं, आप जाइएगा वहाँ पे तो ज़रूर रोड को देखिएगा। अगर हाँ आपके पास कम पावर की बाइक है तो अकेले आइएगा, नहीं तो अगर आप दो लोग हैं तो आप ज़रूर कोई स्पोर्ट बाइक लीजिएगा, क्योंकि यहाँ के रोड की चढ़ाई काफ़ी ऊंची है। हाँ, ये हमें स्कूटी रेंट पे लिया था, लेकिन स्कूटी उतना अच्छा रिस्पांस नहीं दे पा रहा था। मेरा दोस्त जो कि उसे बार बार उतरना पड़ रहा था, बेचारा बहुत परेशान हुआ, दो चार गाली भी दिया। लेकिन चलिए देखिए ये रोड है, आप हेलमेट ज़रूर लगाइएगा, स्पोर्ट्स शूज़ पहने रखिएगा और अपना लेफ़्ट मेंटेन करते हुए ज़्यादा Risk न लीजिएगा, क्योंकि लेफ़्ट साइड में ये पहाड़ पे रोड बना हुआ है, लेफ़्ट पूरा नीचे है। अगर यहाँ से कोई एक पत्थर फेंकेंगे तो लगभग वो एक किलोमीटर नीचे जाके गिरेगा सीधा, क्योंकि इसीलिए देखिए साइड में पूरा लेफ़्ट साइड दीवार बनी हुई है। दीवारों पे देखिए इतना ग्रीन है, ये इसी के लिए जाना जाता है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि यहाँ से काफ़ी अच्छा व्यू देखने को मिल जाता है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो और पसंद आया हो तो इसको ज़रूर लाइक कीजिएगा। अगर आपका कोई दोस्त LAL TIBBA घूमने जाने का मन बना रहा हो तो उसे आप इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। और अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे मैं आप लोगों तक इस टाइप के वीडियो हमेशा बना करके भेजते रहें। तो मिलते हैं अगले किसी और अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खूब मज़े से घूमते रहिए।